पूलिस पब्लिक अशोशियेशन की एहम बैठग स्पी कार्याले में आयोजित की गई बैठग की अध्यक्षता स्पी अर्जित सेन ने की जबकि डियस्पी रेणु शर्मा हितेश लकन पाल भी मुझूद रहे बैटक में पूलिस पब्लिक एसोशियेशन के आगामी दिनों के लिए रणनीती बनाई गई और एसोशियेशन की सदस्यता को बढ़ाने के लिए चरचा की गई साथ ही जिला में पूलिस के किस तरह से तालमेल बनाकर काम किया जाए इसके लिए खाका त्यार किया गया SP हमीरपूर अर्जित सेन ने बताया कि PPA की बैटक में आगामी दिनों के लिए प्लानिंग की गई है और जिस तरह से जिला में काम किया जाए इसके लिए रूप ट्रेखा त्यार की गई है उन्होंने कहा कि जितने ज्यादा से ज्यादा लोग PPA से जुड़ेंगे उतना ही ज्यादा फाइदा पुलिस को पहुंचेगा आज हमने हमिरपूर पुलिस पब्लिक एसोसेशन के एक मीटिंग रखी उसमें इस एसोसेशन के करेंट मेंबर्स खासकर जो कोर कमिटी के हैं और शुरू से जुड़े हैं इस कार्रे में उनके साथ एक मीटिंग की गई इसमें हमने कुछ इंपोर्टन मुद्वों पे चर्चा की जिसमें से इस एससीशन के मेंबर्स जदा बढ़ाने का एक में मुद्दा था जिसमें विमन रेप्रेजंटेशन और यूथ और सीनर सेटिसन को जोड़ना एक महरा में में कारिकरम रहेगा दूसरा हमने ये भी चॉक आउट किया कि किस तरह से हम और इंप्रूव करें ताकि हमारे काम मतलब पुलिस एसोसीशन पी पी ए के जो काम है वो और जादा पबलिसाइज हो और एक्टिविटी जादा बढ़े तो हम इसके बाद और भी मीटिंगों का करम जारी रहेगा और हमको उमीद है कि जितने जार लोग आपके माध्यम से हमारे एसोसीशन के साथ जुड़ना चाहें उतना हमको ये फायदा होगा और एस वोलंटियर्स वो हमारे साथ एसोसीशेट कर सकते हैं पीपीए अध्यक्ष रमेश ने बताया कि बैठक में पुलिस के साथ आगामी दिनों में किस तरह से काम करना है इसलिए चर्चा हुई है और स्कूलों में जागरुकता शिविर्थ नशे पर नकेल कसने के लिए कैसे काम किया जाए इन सभी पर आगामी रणनीती बनाई गई बैठक में पीपीए परधान रमेश, महासचिब, राजीब पूरी, मेहर सिंग, सुभाष, राजन, संजीब, नेकराम, जसवन सिंग, जसवीर कुमार, अरविंदर सिंग, रिपिन कबिल भी मौजूद रहे